उद्योग मंत्री सैयद shahnawaz hussain ने synthetic rayon textile export promotion council SRTEPC के साथ bihar के लिए कपड़ा नीति के मसौदे पर चर्चा की। बैठक 30 जून 2021 को SRTEPC के मुख्य कार्यालय रेशम भवन चर्च गेट मुंबई में आयोजित की गई थी। बैठक के प्रारंभ में ब्रजेश मल्होत्रा ने bihar पर एक परिचय दिया। इसके बाद आर एस श्रीवास्तव द्वारा bihar में निवेश का माहौल पर एक प्रस्तुति दी गई, जिसमें bihar में नई सरकार के उद्योग व्यापार के अनुकूल दृष्टिकोण पर प्रकाश डाला गया। प्रस्तुति में राज्य में कुशल एवं सस्ते कार्यबल की उपस्थिति, औद्योगिक भूमि की आसान उपलब्धता और उद्योग को चौबीसों घंटे बिजली, पानी की प्रचुरता पर प्रकाश डाला गया। इसके बाद bihar की कपड़ा नीति के मसौदे पर एक विस्तृत प्रस्तुति दी गई, जिसमें राज्य द्वारा दिए जा रहे तथा प्रस्तावित प्रोत्साहनों पर प्रकाश डाला गया और चर्चा के लिए मंच खोला गया। उद्योग मंत्री shahnawaz hussain ने SRTEPC के कार्यकारिणी के सदस्यों के सुझावों को बहुत ध्यान से सुना और bihar में निवेश के लाभ की बारीकियों को बहुत सफाई से समझाया। उन्होंने बताया कि घरेलू और निर्यात दोनों बाजारों के लिए समस्त पूर्वी भारत में bihar का विशेष सामरिक लोकेशन है। उन्होंने यह भी बताया कि bihar में आज लैंडलॉक राज्य का मसला पहले जैसा नहीं है। अधिकांश जिले bihar या आसपास के राज्यों में नजदीकी हवाई अड्डों मसलन पटना, दरभंगा, गया, गोरखपुर, वाराणसी, बागडोगरा के माध्यम से आसानी से शेष भारत यानी विश्व से जुड़े हुए हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग के पूरा होने के बाद मॉल के परिवहन में बहुत सहूलियत आएगी। वर्तमान में रोड एवं रेल परिवहन का जाल bihar में बहुत ही अच्छा है। एक्सपोर्ट हेतु फ्रेट सब्सिडी के मामले पर हुसैन ने कहा है कि उद्योग जगत की हर जायज़न मांग पर सरकार खुले दिल से विचार करेगी। मंत्री ने यह भी स्पष्ट किया कि सरकार राज्य निवेश की मार्केटिंग मात्र पर रिश्ता नहीं छोड़ देती, वरन राज्य में लगे हुए उद्योगों की समस्याओं के प्रति भी बहुत ही संवेदनशील है और उनके समाधान के लिए भी वही तत्परता है। एक निवेशक के पूछने पर उन्होंने बताया कि उनके कार्यकाल में राज्य ने सिंगल विंडो सिस्टम को वास्तव में प्रभावी बनाने के लिए कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म यानी CAF की ऑनलाइन फाइलिंग की प्रणाली सुदृढ़ की है और अब यह पूरी तरह चालू है। मंत्री ने हाल के बड़े निवेश इरादों के बारे में बात की जो राज्य को मिले हैं, जैसे कि GSW, SR और माइक्रोमैक्स। उन्होंने बताया कि bihar देश में सबसे तेजी से बढ़ रहा है और महामारी के बावजूद दोहरे अंकों की विकास दर बनाए रखने वाला एकमात्र बड़ा राज्य है। वहीं उन्होंने आगे कहा कि bihar में सबसे अधिक आबादी 28 वर्ष से कम उम्र की है और इसलिए bihar श्रम प्रधान उद्योग के लिए सबसे उपयुक्त राज्य है। उन्होंने यह भी कहा है कि अधिकांश श्रमिक जो कोरोना में लौटे हैं वे कपड़ा क्षेत्र से थे और एक अधिक विकेंद्रीकृत औद्योगिक व्यवस्था चाहते हैं जो उन्हें घर से काम करने में सक्षम बना सके। उन्होंने वहीं लाभांश सहित विभिन्न लाभों का लाभ उठाकर bihar में आने और निवेश करने के लिए उद्यमियों का आह्वान किया है और कहा है कि भारत के कपड़ा व्यवसायी यदि साथ दें तो शीघ्र bihar परिधान उद्योग में देश को बांग्लादेश से आगे ले जा सकेंगे। SRTEPC के सदस्यों ने सरकार के प्रगतिशील दृष्टिकोण की सराहना करते हुए मसौदा नीति पर आशाजनक प्रतिक्रिया दिखाई और कहा है कि गहन आंतरिक चर्चा के बाद यदि आवश्यक हुआ तो और सुझाव सरकार को भेजा जाएगा। बैठक का समापन भद्रेश दोधिया, उपाध्यक्ष SRTEPC के द्वारा धन्यवाद ज्ञापन के साथ हुआ है। अब देखने वाली बात यह है कि इनमें से कितनी कंपनियां bihar में आएंगी और bihar के लोगों को रोजगार मिलेगा।